नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आप सभी लोगों के लिए एक बड़ी खुशखबरी सामने आ रही है टीजीटी कट ऑफ के बारे में। गाइज मैं आप सभी को बता दूं कि जब से परीक्षा आपकी संपन्न हुई है, सभी छात्र इसी असमंजस में है कि आखिर टीजीटी 2021 की कट ऑफ कितनी जा सकती है। तो चलिए बिना किसी देरी के आज की इस महत्वपूर्ण वीडियो को शुरू करते हैं, आपको बताने की कोशिश करते हैं। कट ऑफ बताने से पहले मैं आप सभी को बता दूं फ्रेंड्स कि ये कट ऑफ कुछ छात्र ऐसे होंगे जिनको अच्छी लगेगी और कुछ ऐसे छात्र होंगे जिनको ये कट ऑफ बुरी भी लगेगी। हालांकि जो सच्चाई है मैं वो फ्रेंड्स आपको बता रहा हूं। मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि जिनके इससे कम मार्क्स हैं वह कहेंगे कि ये कट ऑफ पूरी तरीके से गलत है, और जिनके इससे ज़्यादा मार्क्स हैं वह कहेंगे कि ये कट ऑफ पूरी तरीके से सही है। लेकिन जो सच्चाई है फ्रेंड्स मैं वही बता रहा हूँ, ना तो कम ना तो ज़्यादा। मुझे तो नहीं पता कि आपके कितने मार्क्स हैं, बट मैं फ्रेंड्स ये ज़रूर कह सकता हूँ कि फ्रेंड्स मैंने जो एनालिसिस किया उसके आधार पर आपकी कट ऑफ कितनी जा सकती है वो फ्रेंड्स मैं आपको इसमें बताने वाला हूँ। सो गाइस अगर हम बात करें इंग्लिश विषय की कट ऑफ के बारे में तो देखिए फ्रेंड्स मैं आपको यहाँ पर बता दूँ, मैं इसमें आपको जनरल की कट ऑफ बताने वाला हूँ। और आप सभी लोग इतना समझदार हैं कि आप सभी लोग ओबीसी, एससी, एसटी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी आप खुद समझ सकते हैं कि कितनी आपकी कट ऑफ जाने वाली है। हालांकि मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, अगर आप जनरल कैटेगरी से आते हैं तो मैं आपको यहाँ पर कट ऑफ बता रहा हूँ। ओबीसी कैटेगरी से अगर आप आते हैं तो आप जनरल कैटेगरी से दो क्वेश्चंस कम कर लीजिएगा बस। अगर आप तीन क्वेश्चंस या अगर चार क्वेश्चंस कम करने की कोशिश करते हैं तो गाइस आप बिल्कुल गलत कर रहे हो, दो क्वेश्चंस ही आपको कम करना है। हालांकि अब लगभग लगभग सेम ही जाने लगी है। बात करें एससी और एसटी कैटेगरी की तो फ्रेंड्स तीन क्वेश्चंस कम कर लीजिएगा बस जनरल कैटेगरी से, ठीक है। और ईडब्ल्यूएस तो बिल्कुल ओबीसी के ही सेम रहती है कट ऑफ। इंग्लिश विषय में अगर आपकी कैटेगरी जनरल है तो आपके 87 प्लस क्वेश्चन सही होने चाहिए। अगर आपके 87 प्लस क्वेश्चन सही है तो आप बिल्कुल निश्चिंत होकर के बैठिए। एस एस टी में बात करें फ्रेंड तो जनरल में अगर आपकी क्वेश्चन 90 प्लस सही है, यानी अगर आपके 90 प्लस क्वेश्चन राइट हैं या फिर आपके इस अगर इससे एक क्वेश्चन कम भी है तो भी चल जाएगा, 100% आपके सिलेक्शन होने के काफ़ी ज़्यादा इसमें चांस रहेंगे। बात करें संस्कृत विषय की तो संस्कृत में कट ऑफ थोड़ा हाई रहती है। जनरल कैटेगरी में 100 प्लस आपके क्वेश्चन राइट होने चाहिए। अगर आपके 100 प्लस क्वेश्चन राइट हैं तो आप बिल्कुल निश्चिंत होकर के बैठिए, आपका सिलेक्शन पक्का। बात करते हैं अगली विषय साइंस की तो देखिए फ्रेंड्स साइंस में अगर आपकी कैटेगरी जनरल है तो आपके 78 प्लस क्वेश्चन राइट होने चाहिए। बिल्कुल आप फ्रेंड निश्चिंत रहिए, अगर आपके 78 प्लस ही होने चाहिए, ध्यान रहे इससे कम होने के कोई भी आसार नहीं होने चाहिए। कॉमर्स विषय की बात करें गाइस तो देखिए आप यहाँ पर कॉमर्स विषय को भी देख सकते हैं। जनरल कैटेगरी में 92 प्लस क्वेश्चन राइट होने चाहिए। अगर आपके इससे एक क्वेश्चन कम भी है तो भी चल जाएगा कॉमर्स विषय में जनरल कैटेगरी का, ठीक है। और ओबीसी एससी एसटी तो आप इतना समझदार हैं ही कि आप समझ सकते हैं कि कितनी कट ऑफ जाने वाली है। बायोलॉजी की बात करें तो गाइस देखिए बायोलॉजी में आपकी जो जनरल कैटेगरी की कट ऑफ जा सकती है वो नब्बे प्लस ही आप मानिएगा, नब्बे प्लस ही आप बिल्कुल फ्रेंड्स मानिएगा, इससे कम आपके कट ऑफ बिल्कुल भी नहीं जाए। जो सच्चाई हो मैं फ्रेंड्स आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। एग्रीकल्चर की बात करें तो एग्रीकल्चर में जनरल कैटेगरी का 91 प्लस ही आप मानिएगा। अगर आपके इसमें 90 ही क्वेश्चन सही है तो भी फ्रेंड्स आप बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए, आपका सिलेक्शन पक्का।
बात करते हैं अगली विषय होम साइंस की। तो देखिए गाइस, आप यहाँ पर देख सकते हैं होम साइंस में जनरल कैटेगरी का 92 प्लस ही राइट होना चाहिए क्वेश्चंस। अगर आपके क्वेश्चंस 92 प्लस हैं तो आप बिल्कुल निश्चिंत होकर के बैठिए, 100% आपके सिलेक्शन होने के चांस हैं। मैथ में बात करें गाइस तो मैथ में जनरल कैटेगरी का 80 प्लस क्वेश्चंस राइट होना चाहिए। अगर आपके इसमें 78 या 79 क्वेश्चंस राइट हैं तो भी फ्रेंड्स आप बिल्कुल निश्चिंत होकर के बैठिए, आपके सिलेक्शन होने के काफ़ी ज़्यादा आसार हैं। अगर गाइस हम बात करें हिंदी विषय की, तो देखिए हिंदी में जनरल कैटेगरी की जो कट ऑफ जा सकती है वो फ्रेंड्स 84 प्लस ही जा सकती है, क्योंकि गाइस मैं आपको बता दूं हिंदी में जो कंपटीशन है वो थोड़ा हाई रहता है, इसलिए आपकी कट ऑफ भी थोड़ा हाई जा सकती है। 84 प्लस क्वेश्चन ही आपके राइट होने चाहिए। अगर आपके इतने क्वेश्चन राइट हैं तो बिल्कुल आप निश्चिंत हो जाइए, आपका सिलेक्शन पक्का है। बात करें फिजिकल एजुकेशन की, तो गाइस फिजिकल एजुकेशन में जनरल कैटेगरी का 88 प्लस क्वेश्चन राइट होना चाहिए, तो फ्रेंड सिलेक्शन होने के काफ़ी ज़्यादा चांस रहेंगे। तो गाइस मैंने यहाँ पर आपको कई सारे विषय की कट ऑफ बता रखी है। अगर आपको फ्रेंड्स किसी भी विषय का कट ऑफ नहीं मिला है तो कृपया आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दीजिएगा, आपको इसके भी कट ऑफ फ्रेंड्स हम अपने एक्सपेक्टेड के आधार पर बता देंगे। हालांकि मैं आप सभी को बता दूं फ्रेंड्स, जो मैंने आपको यहाँ पर कट ऑफ बताई है ये आप बिल्कुल अपनी ऑफिशियल कट ऑफ मानिएगा, क्योंकि गाइस आपकी इतनी ही कट ऑफ रहने वाली है ऑफिशियल कट ऑफ भी। ओके, आप चिंता बिल्कुल भी न करें, आप सभी के सिलेक्शन होने के काफ़ी ज़्यादा आसार हैं। आप फ्रेंड्स बिल्कुल मेहनत किए हैं तो आपका सिलेक्शन जरूर होगा, आपकी कट ऑफ इतनी ही रहने वाली है। ठीक है, जो कुछ भी अपडेट आती है टीजीटी पीजीटी के बारे में जानकारी आपको सबसे पहले मिलेगी। प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं दूसरे नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।